Hello friends, welcome to my channel Woman Duniya. आज हम इस वीडियो में जानेंगे छोटे बच्चे या नवजात शिशु का इस समय में कैसे ध्यान रखें, यानी एक साल से कम उम्र वाले बच्चों की देखभाल कोरोना वायरस के समय में कैसे करें। इस वीडियो में हम पांच ज़रूरी टॉपिक पर बात करेंगे, जिसे सुनने के बाद आप बिल्कुल कॉन्फिडेंट हो जाएंगे कि आप इस मुश्किल समय में भी अपने बच्चे की देखभाल बहुत अच्छे से कर सकते हैं। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज के वो पांच टॉपिक जिनके बारे में हम डिटेल में बात करने वाले हैं वो है, पहला, क्या नवजात शिशु को कोरोना हो सकता है? दूसरा, नवजात शिशु में कोरोना संक्रमण के क्या-क्या लक्षण हैं? तीसरा, आप एज अ पेरेंट क्या-क्या कर सकते हैं? चौथा, बच्चे को किन हालातों में डॉक्टर के पास ज़रूर लेकर जाना चाहिए? और पांचवा, किन बच्चों को कोरोना वायरस से संक्रमित होने की संभावना सबसे अधिक है? वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है, पर पूरी जानकारी के लिए वीडियो को पूरा देखें बिना वीडियो को स्किप किए हुए। इसके साथ ही वीडियो को जितना हो सके शेयर करिए ताकि ये ज़रूरी जानकारी मैक्सिमम लोगों तक पहुंचे। आइए अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे, क्या नवजात शिशु को कोरोना हो सकता है? जी हाँ, डॉक्टरों के अनुसार कोरोना के इस लहर में नवजात शिशुओं में भी संक्रमण देखा जा रहा है। यहाँ तक कि कुछ दिन के बच्चे भी कोरोना संक्रमण की चपेट में आ रहे हैं। जिन शिशुओं का जन्म इस कोरोना काल में हुआ है, खासकर उन शिशुओं में कोरोना से संक्रमित होने की संभावना अधिक है। ऐसे बच्चे ज्यादातर हॉस्पिटल में ही जन्म के बाद या जन्म के समय कोरोना वायरस से संक्रमित हो रहे हैं। अब हम जानेंगे कि नवजात शिशु या छोटे बच्चों में कोरोना संक्रमण के क्या-क्या लक्षण हो सकते हैं। ज्यादातर बच्चे जो कोविड नाइन्टीन से प्रभावित हैं, उनमें मौजूद लक्षण हल्का बुखार, खांसी, जुकाम, पेट से संबंधित समस्याएं, उल्टी, दस्त आदि हैं। इन लक्षणों की वजह से ही हो सकता है आपका बच्चा ठीक से फीड ना कर रहा हो। कुछ बच्चों में इन लक्षणों के अलावा निमोनिया भी देखा जा रहा है, तो कुछ बच्चों में टॉयलेटरीज प्रॉब्लम देखे जा रहे हैं। अब हम जानते हैं कि आप माता-पिता होने के नाते क्या कर सकते हैं। आपको बच्चों में हल्के लक्षणों को भी नजरअंदाज नहीं करना है। आपको बच्चों में दस्त, सांस लेने में समस्या, सुस्ती, कमजोरी जैसे लक्षणों पर ध्यान रखना है। उनमें खासकर बुखार के साथ बताए गए कोई भी लक्षण दिखाई दे तो वो कोरोना संक्रमण के लक्षण भी हो सकते हैं, इसलिए आपको सतर्क हो जाना चाहिए और समस्या को पहचान कर अपने डॉक्टर की सलाह पर इमीडिएट एक्शन लेना चाहिए। जब आपका बच्चा एक साल से कम उम्र का होता है तो बच्चे के साथ उसकी माँ को भी सभी जरूरी सावधानियां बरतनी चाहिए, जैसे बच्चे को छूने से पहले हाथ धोना, बच्चे के आसपास भीड़ ना लगने देना, किसी भी बाहरी व्यक्ति को बच्चे से दूर रखना, बच्चे को भीगने ना देना, सर्दी जुकाम ना होने देना, या ऐसी कोई स्थिति ना आने देना जिससे बच्चे को हॉस्पिटल ले जाना पड़े। अब हम जानते हैं बच्चे को डॉक्टर के पास कब लेकर जाएं। अगर आपके बच्चे को 100 डिग्री से ऊपर बुखार हो या बच्चे को 24 घंटे से अधिक देर तक बुखार रहा हो या बच्चा बिल्कुल सुस्त या इनएक्टिव होता जा रहा हो, इन सभी कंडीशन में आपको अपने बच्चे को डॉक्टर के पास जरूर लेकर जाना चाहिए। इसके अलावा अगर आपका बच्चा बिल्कुल फीड ना ले रहा हो, लगातार रोए जा रहा हो या आराम से सो भी ना पा रहा हो तो भी आपको बच्चे को डॉक्टर के पास लेकर जाना है। इसके अलावा अगर बच्चे को दिन भर में पाँच से आठ बार उल्टी या दस्त लग गए हो तो भी आपको अपने बच्चे को डॉक्टर के पास लेकर जरूर जाना है। इसके अलावा अपने बच्चे पर ध्यान दें। आपसे बेहतर ये कोई नहीं समझ सकता कि आपका बच्चा बिल्कुल ठीक है या उसे किसी तरह की कोई प्रॉब्लम हो रही है। जब भी आपका बच्चा कोई भी साइन दे या जब आपको लगे कि आपके बच्चे की तबीयत बिगड़ना शुरू हो रही है तो बिना किसी देरी के तुरंत अपने डॉक्टर के पास जाएं और उनकी सलाह लें। अब हम बात करते हैं कैसे नवजात शिशु या छोटे बच्चे को कोरोना से संक्रमण की संभावना अधिक है। ऐसे बच्चे जो दो साल से छोटे हो या ऐसे बच्चे जिनका जन्म समय से पहले हुआ हो या ऐसे बच्चे जिनका वजन उम्र के हिसाब से अधिक हो या जिन बच्चों को फेफड़ों से संबंधित कोई रोग बचपन से हो, ऐसे बच्चों को कोरोना से संक्रमित होने की संभावना आम बच्चों से ज्यादा होती है। अगर आप एक न्यू पेरेंट हैं तो इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप समझ चुके होंगे कि अपने न्यू बॉर्न बेबी का ख्याल आपको किस तरह रखना है। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया हो। पसंद आया हो तो इसे लाइक जरूर करें, साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए। Thanks for watching.